महानायक अमिताभ बच्चन का जलवा तो आज भी बड़े पर्दे पर कायम है। पिछले पांच दशक से अपने दमदार अभिनय के दम पर लगातार लोगों का दिल जीतते नजर आए हैं। आज हम अमिताभ से जुड़ी एक ऐसी बात आपको बताएंगे जिस पर शायद आप यकीन ना करें। दरअसल ये बात 1990 की है, जब अमिताभ बच्चन अपनी फिल्म आज का अर्जुन के पर्दे पर छा गए थे। उनकी ये फिल्म लोगों को खूब पसंद आई थी। साथ ही इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर जमकर कमाई की थी और साल 1990 की तीसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी थी। लेकिन इस साल अमिताभ से एक बड़ी भूल हो गई थी। अगर अमिताभ से वो गलती ना हुई होती तो वे 1990 में बॉक्स ऑफिस के बादशाह होते। मीडिया रिपोर्ट्स की मानो तो साल 1990 में आई अनिल कपूर की बेहतरीन फिल्म किशन कन्हैया उस साल की चौथी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी और इस फिल्म के लिए अनिल कपूर मेकर्स की पहली पसंद नहीं थे। कहा जाता है कि इस फिल्म के लिए मेकर्स ने सबसे पहले अमिताभ बच्चन से कांटेक्ट किया था, लेकिन अमिताभ ने किसी वजह से इस फिल्म को करने से इनकार कर दिया। अमिताभ के ऑफर ठुकराने के बाद मेकर्स ने अनिल कपूर को इस फिल्म के लिए तैयार किया। अगर अमिताभ इस फिल्म को साइन कर लेते तो 1990 की चौथी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म भी उनके ही राज में होती और उस साल बॉक्स ऑफिस के अमिताभ बच्चन बादशाह होते। वहीं उस साल अनिल कपूर को बड़ा फायदा हुआ था। एक तो किशन कन्हैया थी ही तीसरे नंबर पर, वहीं दसवें नंबर पर भी अनिल कपूर का ही कब्जा था। उनकी फिल्म घर हो तो ऐसा 1990 की दसवीं सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी थी। ऐसे ही इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।